हेलो दोस्तों, एक जनवरी 2023 रात के साढ़े बारह बज रहे हैं। मैं आप सबके सामने CTET का एक और बहुत ही बेहतरीन टॉपिक NCF 2005 को लेकर के आया हूँ। NCF का फुल फॉर्म सबसे पहले पढ़ते हैं, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005। गणित गणित के परिप्रेक्ष्य में हम NCF 2005 को पढ़ेंगे। आइए शुरू करते हैं सबसे पहला पॉइंट से। सबसे पहले मैं आप सबको अपना परिचय दे दूं। मैं Siraj sir Pathshala coaching coaches के तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Pathshala coaching centre में। और CTET के काफ़ी ही एक बेहतरीन और एक अच्छा टॉपिक जो गणित के पेडागोजी के क्षेत्र में कम से कम एक मार्क्स दो मार्क्स का आता है हर साल, और पिछले साल भी हर सेट में कम से कम आप एक से दो क्वेश्चन इस टॉपिक से देख लेंगे। तो मेरे दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन टॉपिक, बहुत ही अच्छा टॉपिक, आपके नंबर को इन्हांस करेगा, बढ़ाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं NCF 2005 को। सबसे पहले NCF 2005 का मुख्य उद्देश्य ये रहा है कि गणित में NCF 2005 के अनुसार गणित का शिक्षण इस प्रकार से हो कि बच्चा गणित में गणितीयकरण करना सीख जाए। गणितीयकरण का मतलब कि गणित की जितनी भी संक्रियाएं हैं उनको करना सीख जाए, गणितीय तौर पे सोचना सीख जाए, तार्किकता का ज्ञान हो जाए, तर्कण पद्धति उसमें क्या हो जाए, डेवलप हो जाए, चिंतन कौशल को बढ़ावा मिल जाए। ये NCF 2005 का मुख्य उद्देश्यों में थे एक था। फिर हम तीसरा पॉइंट पढ़ते हैं मेरे दोस्तों, गणित का शिक्षण बालकों के दैनिक जीवन एवं उनके परिवेश से जोड़कर करना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट, हर क्वेश्चन में आपको ये ऑप्शन दिख जाएंगे। तो गणित का जो शिक्षण होना चाहिए वो इस प्रकार से होना चाहिए कि बच्चे जो हों गणित को अपने दैनिक जीवन के अनुभव से जोड़ें, अपने परिवेश से जोड़ें, अपने वातावरण से जोड़ें, और वातावरण से जोड़ करके उनको अपने वर्ग कक्ष में समाहित करके गणित को पढ़ें। या गणित के शिक्षक के तौर पे आपको गणित का शिक्षण इस प्रकार से करना है कि बच्चे जो हों अपनी अंतःक्रिया करें दैनिक जीवन से, दैनिक जीवन से हर विषय वस्तु को क्या करें, जोड़ करके देखें। मेरे दोस्तों, अगला पॉइंट है गणित का शिक्षण जो होना चाहिए वो सुसंगत और महत्वाकांक्षी होनी चाहिए। सुसंगत यानी कि बच्चों के अनुरूप होनी चाहिए, बच्चों के कौशल के अनुरूप होनी चाहिए, बच्चों के सीखने के अनुरूप होनी चाहिए, बच्चों के लेवल के अनुरूप होनी चाहिए। और महत्वाकांक्षी ये होनी चाहिए कि बच्चे जिस वर्ग में पढ़ रहे हैं उस वर्ग के साथ साथ अगले क्लास का भी ध्यान रख करके या अगले क्लास के जो वर्ग विषय वस्तु हैं उनको भी ध्यान करके प्राथमिक विद्यालय में गणित को पढ़ाई जाती है। अगले वर्ग की गणित नहीं पढ़ाई जाती बल्कि उसको एक टारगेट में रख करके पढ़ाई जाती है, जिसके बच्चे क्या हो जाए, महत्वाकांक्षी हो जाए। गणित का क्रियाकलाप और आधारित है। गणित का जो शिक्षण है वो क्रियाकलाप और गतिविधि आधारित होनी चाहिए, ये NCF 2005 ने कहा था।
NCF 2005 ने कहा था कि गणित जो होती है वो क्रियाकलाप एवं गतिविधि आधारित होनी चाहिए। और एक सबसे अच्छा बात ये कहा गया था कि गणित के परिप्रेक्ष्य में कि गणित शिक्षण को रोजगार परक नहीं होनी चाहिए, यानी कि गणित का शिक्षण इस प्रकार न दिया जाए कि उसको बच्चे रोजगार के तौर पे देखें या रोजगार के अवसर के तौर पे देखें, ये CTET का निगेटिव कीवर्ड हो जाएगा। गणित का शिक्षण बच्चों में गणितीकरण कीजिए, बच्चा जब गणित सीखेगा तो खुद ब खुद रोजगार वो पालेगा, लेकिन रोजगार के तौर पे गणित का शिक्षण नहीं करना है। ठीक है मेरे दोस्तों, अगला पॉइंट पढ़ते हैं। गणित जो है बालकों एवं वर्ग के अनुरूप हो, यानी कि जिस कक्षा में बच्चे हैं उनके अनुरूप, बच्चा का जो लेवल है उनके अनुरूप हो, यानी बाल-, बालकों के परिवेश के अनुरूप साथ साथ उनके वर्ग के अनुरूप हो। बच्चों में दिक स्थान समझ विकसित हो। दिक स्थान समझ का मतलब होता है कि बच्चे जो चीज़ों को अपने आसपास देखते हैं उनके साथ आपके विषय वस्तु को समाहित करें, द्विविमीय समझ हो उनमें, क्या हो, द्विविमीय समझ हो। बालकों, अगला पॉइंट है बालकों का ज्ञान विद्यालय के चार दीवारी से वास्तविक दुनिया से जोड़ना है। ये बहुत ही अच्छा पॉइंट है कि जो बालकों का जो ज्ञान हो खास करके गणित के परीक्ष में, परिप्रेक्ष्य में, वो ऐसा होना चाहिए कि बालक जो है विद्यालय के चार दीवारी के बाहर, यानी कि इसका मेन उद्देश्य ये रहा है इस पॉइंट का कि बालक का जो गणित के परिप्रेक्ष्य में ज्ञान होना चाहिए, यानी कि जो नॉलेज होनी चाहिए वो विषय वस्तु आधारित नहीं होनी चाहिए, किताब आधारित नहीं होनी चाहिए, बल्कि उनके वास्तविक दुनिया से भी उनको क्या करना है, रिलेट करके पढ़ाना है। अगला पॉइंट है रटने की प्रणाली से मुक्त होनी चाहिए। गणित जो होनी चाहिए वो किसके प्रणाली से मुक्त होनी चाहिए, रटने की प्रणाली, यानी रटंत प्रक्रिया को ख़त्म करना है। बच्चे समझ कर पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, उसकी अस्थायित्व बनी रहे, समय लगे, लेकिन रटने की प्रणाली पे क्या करनी है, उसको रोक लगाया है सीटेट। रटने की प्रणाली वैसे भी आप जानते हैं कि सीटेट के लिहाज से निगेटिव कीवर्ड है। रटने की प्रणाली से अगर मुक्त होगा बच्चा तो उसमें चहुमुखी विकास होगी। ठीक है, गणित के प्रति रुचि उत्पन्न करना है। NCF का यह भी उद्देश्य रहा है कि गणित के प्रति कैसा हो, रुचि उत्पन्न हो जाए, बच्चा वैज्ञानिकरण करना सीख जाए। गणित को उच्च स्तरीय गणित के साथ एकीकृत होनी चाहिए। मैं ऊपर वाले बिंदु में पढ़ाया था कि गणित इस प्रकार से होनी चाहिए कि साथ साथ आने वाले गणितों को ऊपर के विषयों के साथ उसको जोड़ करके पढ़ाया जाए, न करके ऊपर के गणित को पढ़ाया जाए, बल्कि एक टारगेट दिमाग में रखा जाए गणित इस प्रकार से पढ़ाएं प्राथमिक कक्षाओं में कि आने वाले ऊपर के क्लासों में गणित का इस गणित से, यानी कि निम्न क्लास के गणित से कुछ योगदान रहा हो, जिसको हम लोग पदानुक्रम भी कहते हैं। अगला पॉइंट है गणित को ईवीएस एवं भाषा के साथ एकीकृत होनी चाहिए। गणित को क्या होनी चाहिए, ईवीएस और भाषा के साथ क्या होनी चाहिए, एकीकृत होनी चाहिए। यानी कि ईवीएस मतलब पर्यावरणीय शिक्षा और साथ साथ भाषा के साथ एकीकृत रूप होनी चाहिए। मेरे दोस्तों अगला पॉइंट है गणित को समस्या और समाधान के साथ होनी चाहिए, यानी कि गणित की ऐसी संरचनाएं होनी चाहिए जिसमें समस्या भी हो और साथ साथ क्या हो, उसका समाधान। एक पॉइंट जो सबसे कॉर्नर पे मैं लिखा हूँ, थोड़ा आप देखेंगे कि NCF 2005 सभी विद्यार्थी को गणित सीखने और गणित सिखाने की बात करता है। यानी कि NCF 2005 ये कहता है कि हर विद्यार्थी को गणित सीखना भी चाहिए और हर व्यक्ति को, हर विद्यार्थियों को, हर बालकों को गणित सीखने की ज़रूरत हो, ताकि वो अपने दैनिक जीवन में उसको क्या करे, उसका प्रयोग कर सके। अगला पॉइंट है दोस्तों, NCF 2005 के अनुसार गणित सीखने का परिवेश, क्या-क्या परिवेश हो सकता है या किस परिवेश में बच्चा गणित सीखे। सबसे पहला बात, बच्चों का समूह में कार्य करना एवं परिस्थितियों का वास्तविक जीवन के साथ संबंध होना। यानी कि बच्चे क्या करें, समूह में कार्य करें और परिस्थितियों को, जो परिस्थितियां उनके साथ सामने हैं, उसको वास्तविक जीवन से जोड़ करके उसको देखें। अगला पॉइंट है, छात्र को स्वयं प्रश्न पैदा करना है, यानी कि क्रिएट करना है। यानी कि छात्रों को क्या करें, एक अवसर दें कि बच्चा क्या करे, खुद से प्रश्न को क्रिएट करे, खुद से प्रश्न को गढ़े, और ऐसा गढ़ने से बच्चा क्या होगा, बच्चों में अन्वेषण क्रिया की डेवलपमेंट होगी। बच्चा क्या करेगा, अन्वेषण करेगा। तो ये पॉइंट NCF 2005 के हिसाब से गणित सीखने का परिवेश बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला पॉइंट है, गणित जो होनी चाहिए वो आकर्षक होनी चाहिए तथा सजीव होनी चाहिए, जिससे छात्र संकल्पनाओं को सुस्पष्ट कर सके। आकर्षक यानी कि गणित इस प्रकार से होनी चाहिए जो दिखने में या गणित की जो ढांचा हो बच्चों के लिए आकर्षक हो, रंग रंग टाइप, मतलब कुछ रंगीन वस्तुओं से या कुछ मूर्त वस्तुओं से या कुछ चलचित्रों से, ऐसे करके क्या करें, गणित को क्या करें, सिखाएं, ताकि बच्चा क्या करे, सजीव तौर पे भी देखे और आकर्षक तौर पे भी देखे। यानी कि मूर्त, ये टोटल मूर्त की बात कर रहा है। NCF 2005 के अनुसार गणितीय गतिविधि आधारित, हाँ NCF 2005 जो होना चाहिए वो गणितीय गतिविधि आधारित होनी चाहिए, जिसमें क्या क्या होनी चाहिए भाई, तो सबसे पहली बात ये होनी चाहिए कि अमूर्त को समझने के लिए मूर्त अनुभव प्रदान करना, यानी कि किसी भी अमूर्त वस्तुओं को समझाना है तो उसके लिए सबसे पहले मूर्त अनुभव प्रदान कीजिए, ठोस वस्तुओं को सामने लाइए, फिर अमूर्त बातों को उसको, अमूर्त चीज़ों को उनको बताइए। सबसे पहला पॉइंट क्या है, गणित गतिविधि आधारित हो। गतिविधि आधारित हो तो उसमें सबसे पहला पॉइंट ये होना चाहिए कि बच्चों को अमूर्त चीज़ समझाने के लिए मूर्त अनुभव प्रदान करें, या यूँ कहें तो ठोस वस्तुओं को सामने लाएं। ओके, अगला पॉइंट है कि बच्चों को उनके विचार के लिए अवसर दें। मेरे भाइयों, आप खुद से सोच करके देखें, जब प्राथमिक कक्षाओं में बच्चों को उनको विचार जानने का या उनकी सुनने का अगर आप अवसर प्रदान करेंगे तो बच्चा क्या होगा, इंटरेस्टिंग के साथ, यानी कि एक अच्छे माहौल के साथ आपके क्लास में क्या करेगा, बच्चा सीखेगा। तो NCF 2005 के परिप्रेक्ष्य ये कहता है कि बच्चों को सीखने का अवसर दें, उनके विचार जानने का अवसर दें। अगला पॉइंट है कि बच्चों की समस्याओं को सुलझाने के लिए प्रोत्साहित करना, यानी कि बच्चे अगर किसी समस्याओं से समस्याओं में अगर ग्रसित हो गए हैं तो आप उनके समस्याओं का डायरेक्ट हल न दें। ये ना कर दें कि किसी समस्या, जैसे अगर बच्चा जोड़ पे अटक गया तो उसको जोड़ का डायरेक्ट उत्तर बता दें या उसका हल लिख दें। बच्चे उसको प्रोत्साहित करें, यानी कि करके सीखने पे बल दें। और NCF 2005 ये भी कहता है कि बच्चे का जो बोझ हो वो कम किया जाए और साथ साथ बच्चों का ये जो ढांचा है खास करके पढ़ने का वो एकीकृत रूप हो, एक विषय से दूसरे विषय को जोड़ करके पढ़ाई जानी चाहिए। साथ साथ उनकी समस्याओं को सुलझाने के लिए प्रोत्साहित करनी चाहिए, हल नहीं देनी चाहिए बल्कि प्रोत्साहित की जानी चाहिए। और ऐसा करने से बच्चे खुद से करके सीखेंगे और जब खुद से करके सीखेंगे तो थोड़ा समय लगेगा, लेकिन बच्चों में अस्थायित्व बनी रहेगी और जब बच्चों में अस्थायित्व बनी रहेगी तो वो ज़्यादा दिन तक टिकाऊ होगा और बच्चे सीखेंगे। इसी को कहते हैं बच्चा ने खुद के खुद से हल करके ढूंढा और हल करने में जो परेशानी होती है एज ए टीचर आप उसको प्रोत्साहित करें, फैसिलेटर बने। शिक्षक का काम है कि बच्चों के ज़रूरत के चीज़ों पे जहाँ बच्चे अटक रहे हों, जहाँ बच्चे फंस रहे हों, वहाँ पर उनको क्या करें, पिंच आउट कर दें, प्रोत्साहित कर दें या थोड़ी सी ऐसी मदद कर दें बच्चा आगे की तरफ बढ़ जाए। इसी को पाण और ढांचा भी कहा जाता है। ओके बच्चों, ढांचा और पाण आप पढ़े होंगे, खास करके बाल विकास में काफ़ी पॉपुलर पॉइंट है ढांचा, पाण, ये सब कुछ क्या है, ये सब कुछ यही होता है कि बच्चे जिस बिंदु पर अटक रहे हों खास करके समस्याओं पे, तो उनको सुलझाने के लिए उसको थोड़ी सी हेल्प कर दे, थोड़ी सी प्रोत्साहित कर दें, बच्चे आगे निकल जाएंगे। NCF 2005 के मार्गदर्शी सिद्धांत, मार्गदर्शी सिद्धांत मतलब क्या-क्या सिद्धांत होने चाहिए ताकि बच्चे क्या करें, गणित को आसानी से सीख सकें। सबसे पहला पॉइंट ये होना चाहिए कि ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ा जाए, यानी कि चार दीवारी के बाहर से जोड़ी जाए, यानी गणित के शिक्षण ऐसा हो जो उनके चार दीवारी के विद्यालय के चार दीवारी की बाहर का हो, यानी कि उनके विषय वस्तु आधारित न हो, बल्कि विषय वस्तु आधारित के साथ साथ उनके बाहरी जीवन के परिवेश से रिलेटेड हो। दूसरा पॉइंट ये है रटने को दूर करना, यानी कि रटंत प्रणाली को क्या करना है, ख़त्म कर देना है। तीसरा, पाठ्यचर्या को पाठ्य पुस्तक केंद्रित नहीं होनी चाहिए। अभी मैं बताया पाठ्यचर्या जो होनी चाहिए वो पाठ्य पुस्तक नहीं होनी चाहिए, बल्कि उनके बाहरी जीवन से, उनके परिवेश से, ठीक है, उनके दैनिक जीवन से जोड़कर होनी चाहिए। अगला पॉइंट है शिक्षा को गतिविधि से जोड़ना, बहुत ही अच्छी बात है। अगर आप किसी भी गणित के प्रश्नों को एक गतिविधि आधारित संचालित करेंगे तो बच्चे क्या होंगे, अच्छे से सीखेंगे, बच्चे क्रियाशील भी रहेंगे, साथ साथ क्या होंगे, सीख भी लेंगे और उनकी स्थायित्व ज़्यादा बनी रहती है। तो ध्यान रखना है कि गणित को गतिविधि के माध्यम से सिखाया जाए, NCF का मार्गदर्शी सिद्धांत है। राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति आस्थावान एवं उनके महत्व को पाठ्यक्रम में शामिल करना। राष्ट्रीय मूल्य जैसे आप देखते हैं कि जो भी सरकारी चीज़ें होती हैं, लोग तोड़ फोड़ करते हैं, तोड़ फोड़ करने से क्या होती है, राष्ट्रीय चीज़ों की यानी कि मूल्यों की हानि होती है। तो सबसे पहले राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति आस्थावान हो, ताकि हमारे देश के जो आर्थिक पद्धति है उसमें देश को क्या मिले, मजबूती मिले और बच्चे इस महत्व को समझें। और अगर समझेंगे तो इसको पाठ्यक्रम में शामिल करना चाहिए ताकि उनके प्रति आस्थावान भी हो और मूल्यों को क्या करें, समझे भी। अगला एनसीएफ के रिगार्डिंग है कि एनसीएफ का दो उद्देश्य रहा है, एक संपूर्ण संकुचित उद्देश्य और एक उच्चतर उद्देश्य। संकीर्ण को नैरो बोलते हैं और उच्चतर को ब्रॉड बोलते हैं। ओके, संकीर्ण उद्देश्य का मतलब रहा है, डायरेक्ट क्वेश्चन सीटेट में आता है मेरे दोस्तों इससे कि संकीर्ण उद्देश्य क्या है, उच्चतर उद्देश्य क्या है, नैरो एम्स क्या है या आपको ब्रॉड एम क्या है। तो नैरो एम्स यानी कि संकीर्ण यानी कि संकुचित उद्देश्य का यही है कि संख्या संबंधित कौशल, संख्या की संक्रियाएं, स्थानीय मापन दशमलव आदि को विकसित करना है। जबकि उसका उच्चतर उद्देश्य ये रहा है कि उसके समस्या समाधान के कौशल को विकसित करना। ये पूरे सीटेट का, एनसीएफ का जितने भी अच्छे अच्छे पॉइंट्स है सारे नोट्स मैं आपके सामने ला करके रख दिया हूँ। मैं दोस्तों आप इन नोट्स को पढ़ें, दोबारा पढ़ें, दो बार पढ़ें, इसका पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा। इसके बाद आप जितनी भी सारे एनसीएफ के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के पूछी गई हैं सारे के सारे को आप अच्छे से हल कर सकते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में परेशानी होती है एनसीएफ के रिगार्डिंग तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में या क्वेश्चन आप हमें व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दें, मैं आपको इसका सॉल्व करके दे दूंगा। तो लेते हैं विदा दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। मैं Siraj sir, Pathshala coaching coachers की तरफ से आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।